सर्दियों में काम पर जाना कठिन है। पिएत्रो ओल्सजेव्स्की को आखिरी दो किलोमीटर चढ़ाई चढ़नी पड़ती है। 45 साल के पिएत्रो पोलैंड के श्नेयस्का मौसम केंद्र में मौसम विज्ञानी हैं। केंद्र को ये नाम उस पहाड़ से मिला जहां पर ये स्थित है। 1600 मीटर ऊंची ये चोटी पोलैंड और चेक गणराज्य की सीमा भी है।
Pomiary na Śnieżce prowadzone są nieprzerwanie od 140 lat.
श्नेयस्का पर मौसमी डेटा 140 साल से लगातार रिकॉर्ड किया जा रहा है।
E, W sytuacji, kiedy mm, sprzęt przestaje działać, e, taka seria pomiarowa zostałaby przerwana.
अगर उपकरण खराब हुए तो रिकॉर्ड में बाधा आएगी।
E, Dlatego mm, na Śnieżce niezbędna jest obsługa tego sprzętu.
इसलिए लगातार देखरेख और निगरानी ज़रूरी है। मैं रेन गेज, पायरानोमीटर और ऑल वेदर कैबिनेट साफ करता हूँ।
W czasie konserwacji myję deszczomierze, czyszczę kopuły pyranometrów i klatkę meteorologiczną.
ये दुनिया के सबसे पुराने मौसम केंद्रों में से एक है। पिएत्रो ओल्सजेव्स्की और उनके सहकर्मी यहाँ लगातार 10 दिन बिताते हैं और मौसम का डेटा वारसो भेजते हैं।
Moment. Nagraliśmy jedna sekundy. Dzisiaj z kolei jedna cyfra wilgotność. Depesze wysyłane są co godzinę, zawsze o pełnej.
हम हर घंटे सूचना भेजते हैं।
E, Zawarte w nich są takie dane jak temperatura, wilgotność powietrza, prędkość i kierunek wiatru, ciśnienie, no i wyniki obserwacji, czyli zachmurzenie, widzialność i, i tak dalej.
डेटा में तापमान, नमी, हवा की रफ्तार और दिशा, हवा का दबाव और हमारे अवलोकन के नतीजे जैसे बादलों की स्थिति और दृश्यता वगैरह शामिल हैं।
No i zjawiska oczywiście, jeżeli występują. No najbardziej spektakularne są chyba tęcze i widma Brockenu.
फिर इंद्रधनुष जैसी मौसमी घटनाओं की सूचना भी दी जाती है।
ओल्सजेव्स्की श्नेयस्का में 15 साल से काम कर रहे हैं। वो अपने और दूसरों के लिए यहाँ के परिवेश और मौसम की तस्वीरें भी लेते हैं। ये जनवरी की फोटो है। शून्य से नीचे तापमान और 230 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाली हवाओं के बीच उन्हें बाहर निकलकर सुनिश्चित करना होता है कि सभी उपकरण चल रहे हैं या नहीं। स्टेशन के प्रमुख पिएत्रो क्राज़कोव्स्की उन्नीस सौ इक्यानवे से यहाँ काम कर रहे हैं। आजकल कमोबेश सारा मौसमी डेटा इलेक्ट्रॉनिक रूप से दर्ज किया जाता है और परखा जाता है।
O, zmienili trochę No, zmienili ten progres. Tylko naj, najpierw Jeśli chodzi o zmiany klimatyczne, to, że my w ten sposób tak długi mamy ciąg pomiarowy, rzutuje na to, że możemy czerpać chociażby z takich informacji.
बहुत सारी चीज़ें मापने के बाद जलवायु परिवर्तन जैसे तथ्य की पुष्टि की गई। आपको सबसे सरल माप तापमान देखना होता है।
Najprostszym przekazem to jest temperatura. W naszym wypadku to będzie można zobaczyć na wykresie.
इसके ग्राफ में आप 1886 से औसत सालाना तापमान का पता लगा सकते हैं।
Widać, że średnia temperatura roczna, jak się prześledzi od tego 1880 roku, 86 mniej więcej, wzrosła w przypadku Śnieżki już prawie o półtorej stopnia.
श्नेयस्का में ये करीब डेढ़ डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है। ये बहुत ज़्यादा है।
To jest bardzo dużo.
20, ale no rozszerzmy go sobie umownie o te jeszcze dodatkowe dwa lata.
जलवायु विज्ञानी मिहल मारोश इस डेटा का विश्लेषण करते हैं।
Jeżeli popatrzymy na zmiany temperatury powietrza, to już jest o 0,37 stopnia na 10 lat, więc można powiedzieć, że te zmiany są obserwowane i de facto w ostatnim okresie, w okresie 32-letnim, no wręcz przyspieszają tak naprawdę.
अगर आप हवा के तापमान में बदलावों को देखें तो ये 10 साल में पहले ही 0.37 डिग्री सेल्सियस बढ़ चुका है। हम कह सकते हैं कि हमने ये बदलाव देखे हैं। पिछले 32 वर्षों में इनमें वाकई और तेज़ी आई है।
Więc no, są nawet, nawet w takich miejscach powiedzmy oddalonych od właśnie ośrodków miejskich, takich jak Śnieżka, te zmiany są ewidentne.
श्नेयस्का जैसे शहरी केंद्रों से दूर स्थित जगहों पर भी यही हाल है। ये बदलाव साफ दिखते हैं।
अगले 20 या 30 साल में श्नेयस्का कैसा दिखेगा, मौसम विज्ञानी पिएत्रो ओल्सजेविस्की शायद इसे करीब से जांच परख पाएंगे और इंस्टाग्राम के जरिए व्यापक जनता को दिखा पाएंगे।